तो अभी हम देखेंगे कि फुल वेव रेक्टिफायर कैसे बना सकते हैं हम Eagle PCB designing software पे, ठीक है। तो फाइल पर जाकर या प्रोजेक्ट पर जाकर आपको एक नया प्रोजेक्ट बनाना है और उसका नाम दे देना है कुछ भी। तो मैं यहाँ पर दे देता हूँ फुल वेव, और उसके सामने ही आपको राइट क्लिक करना है और न्यू पे जाकर स्मैटिक पे जाकर आप आपके सामने मेन स्क्रीन खुलेगी जहाँ पर हमें कुछ बनाना है, ठीक है। तो हमारा मेन फोकस आज है इस सॉफ्टवेयर को कैसे यूज़ करते हैं, ना कि इस पर कि हम फुल वेव रेक्टिफायर कैसे बना सकते हैं, ठीक है। ये तो एक हम, हमारा कह सकते हैं प्रैक्टिस है। तो इस ये मान के चलिए कि उतना मुझे भी नहीं आता इस सॉफ्टवेयर की फुल वेव रेक्टिफायर कैसे बनाते हैं, लेकिन ये सॉफ्टवेयर कैसे यूज़ करते हैं ये मुझे थोड़ा बहुत इसका नॉलेज है, तो इसीलिए इस वीडियो को मैं बना रहा हूँ, ओके। तो यहाँ से आपको पिन हेडर में जाकर पिन उठानी है। कैसे मैं गया हूँ उसका आप वीडियो को थोड़ा स्लो करके आप देख सकते हो, ठीक है। तो मैं वीडियो को पहले रिकॉर्ड कराया और इसमें आवाज़ बाद में डाली है क्योंकि मेरा वेबकैम सही से काम नहीं कर रहा है। तो यहाँ पे आपको ग्रिड पे जाकर आपको ग्रिड सेलेक्ट करनी रहती है, ठीक है। ग्रिड मतलब आपको धीरे धीरे पता चल, चलता रहेगा कि इस दो लाइनों के बीच में कितना डिस्टेंस है यहाँ पर, कि जो आप पैड्स होते हैं ना, तो आपको अगर एक्यूरेट चाहिए कि कितने डिस्टेंस पे आपका रेजिस्टेंस कितना बड़ा है, आपको कितना डिस्टेंस चाहिए उनके लेग्स के बीच में, तो आपको सबसे पहले एक पैड सेलेक्ट करना रहता है, ठीक है। अब देखिए यहाँ पर सबसे पहले हम, जैसे हमें क्या चाहिए, मैं सर्च कर रहा हूँ, मुझे डायोड चाहिए, तो मैंने डी पे आ, कहीं पे भी प्रेस करा, डी प्रेस करा और डी में जाकर मैंने डायोड उठा लिए हैं, ठीक है। तो आप वीडियोज़ को थोड़ा सा स्लो करके भी देख सकते हो। अब चलिए मैं आपको अभी आराम से बताता हूँ कि फॉर एग्जांपल मैंने कुछ और सर्च करा तो वो मुझे कैसे मिला। मैं पार्ट्स पे गया, सबसे पहले मुझे बाहर आना रहता है तो, तो मैं इंटर प्रेस करूँगा सबसे पहले, क्योंकि मैं किसी के सब कैटेगरी में हूँ, याद रखना इस बात को, ठीक है। तो ये है मेन स्क्रीन हमारी, यहाँ पर हमारी सारी लाइब्रेरी है। जब हम क्लिक करते हैं तो हम उसकी सब कैटेगरी में होते हैं अंदर। तो हम हमें पहले क्या करना है, जिसके अंदर जाना है उसको ढूंढना है। जैसे मुझे रजिस्टर ढूंढना है तो आर सी एल एक साथ है, तो मैं आर सी एल यहाँ पर बाहर से जाकर एक एक करके सर्च कर सकता हूँ, या मुझे शॉर्टकट कुछ आने चाहिए। जैसे आप सर्च बार में जाके आर सी एल रजिस्टर लिख रहे हो, क्वेश्चन मार्क लगा रहे हो, या स्पेशल स्टार के अंदर रजिस्टर लिख रहे हो, इस टाइप से आपको सर्च करने आना चाहिए, ठीक है। तो इस तरह से हम सर्च करते हैं। अब मुझे कैपेसिटर चाहिए तो कैपेसिटर में इसके अंदर आर सी एल के अंदर ही होता है, तो मैं यहीं से उठा लेता हूँ, ठीक है। अब मैं सबसे पहले मैं यहाँ पर मुझे सेवन एट ज़ीरो फाइव चाहिए, जैसे सॉरी मैंने गलत टाइप कर दिया है, सेवन एट ज़ीरो फाइव, तो मुझे नहीं मिलेगी ये, क्योंकि ये सर्च बार में ईजिली नहीं मिलती। तो आपको क्या करना है, क्वेश्चन मार्क लगाना है, तो क्वेश्चन मार्क लगाने से आपको ये ईजिली मिल जाएगी, ठीक है। हो सकता है आपको तब भी ना मिले, क्यों हो सकता है कि एड, क्योंकि ये adafruit की लाइब्रेरी है, तो आपको adafruit की लाइब्रेरी कैसे ऐड करनी है वो जानना है तो उसकी भी वीडियो मैंने बना रखी है, आप डिस्क्रिप्शन में जाकर देख सकते हो उस वीडियो को, ठीक है। वो आप ज़रूर ऐड कर लीजिए उस लाइब्रेरी को, क्योंकि उस लाइब्रेरी में बहुत कुछ है जो आपको नहीं मिलेगा नॉर्मली इस पर, ठीक है। तो ऐड पार्ट्स में सबसे पहले बैक आना है, तो इसको सारे को यहाँ से डिलीट करना है और इंटर प्रेस करना है। इंटर का मतलब है कि आपने सर्च, आप सबसे बाहर आ गए हो, मेन स्क्रीन पर आ गए हो, ठीक है। तो सबसे पहले इस बात का आपको ध्यान रखना है। अब मुझे क्या चाहिए, मुझे आर सी एल चाहिए, तो मैं फिर से कहीं पर भी क्लिक करके ब्लू लाइन रहेगी, फिर आपको फिर से इंटर प्रेस करना है, फिर आप जा सकते हो उसके अंदर, ठीक है। तो इस तरह से आपने सर्च करना है। जितना आप इसे एक्सप्लोर करोगे आपको पता चलता रहेगा। ज़्यादा मुझे सर्किट डिज़ाइनिंग का उतना नॉलेज मुझे भी नहीं है, बट हाँ इसको कैसे यूज़ करते हैं सॉफ्टवेयर को, इसका मुझे थोड़ा सा अच्छा नॉलेज हो गया है यूज़ करते करते।
तो यहाँ से आपको नेट पे क्लिक करके आप चाहे तो सर्च बार पे भी एन ई टी लिख सकते थे और यहाँ पर आपको सामने पे भी जी आई इंटरफेस मिल रहा है, तो यहाँ पर क्लिक करके आप यहाँ पर लिख सकते हो, ठीक है। अब यहाँ पर मैंने क्लिक कर दिया है नीट पे और मैं चारों को एक साथ कनेक्ट कर देता हूँ सबसे पहले। तो ये हमारा फुल वेव rectifier का है। यहाँ पे मैं पिन हेडर यूज़ कर रहा हूँ, आप चाहे तो डायरेक्ट ट्रांसफार्मर का यूज़ भी कर सकते थे। और मैं लेफ्ट राइट क्लिक करके यहाँ से इसे रोटेट कर सकता हूँ। एक बार मैंने रोटेट पे क्लिक कर दिया तो परमानेंट रोटेट सेलेक्ट हो रखा है। अब अब मुझे सिर्फ लेफ्ट लेफ्ट क्लिक करना है और वो होता रहेगा रोटेट। अब मुझे मूव करना है तो मुझे एक बार मूव सेलेक्ट करना है। मैं चाहूँ तो राइट क्लिक करके भी कर सकता हूँ और ऊपर सर्च बार में भी मूव लिख सकता हूँ। और कंपोनेंट्स के, हर कंपोनेंट्स के बीच में एक प्लस होता है, इसका मतलब ये है यहाँ पर आके क्लिक कर ही आप सेलेक्ट करिए। मतलब अगर आप किसी कंपोनेंट को इधर उधर मूव करना चाहते हो, डिलीट करना चाहते हो, तो कंपोनेंट हो सकता है कि ना हो, क्यों? क्योंकि अगर आप उसके प्लस के आसपास रहते हो आपका कर्सर, तभी वो चीज़ें मतलब वो उसमें इंप्लीमेंट होती हैं, ठीक है। इस बात का आपको ध्यान रखना है। तो इस तरह से इतना हमारा circuit तैयार हो चुका है। अब अब क्या करते हैं, अब हम इधर जो हमारा कैपेसिटर, सबसे पहले जो हमारी ग्राउंड पिन है, वोल्टेज रेगुलेटर आईसी, आपको तो पता ही रहेगा, ये हमारी सेवन एट जीरो फाइव है, जो कि क्या करता है, कांस्टेंट फाइव वोल्ट हमें देती, देती है। अब इसे मैं कैपेसिटर के लेग से इसे कनेक्ट कर देता हूँ और इधर से हमारे डायोड से कनेक्ट कर देता हूँ, ठीक है। तो मैं यहाँ से इसे कनेक्ट कर देता हूँ। तो मैंने कनेक्ट कर दिया, कह रहा है कि आर you sure आपको कनेक्ट करना है, हाँ कि भाई कनेक्ट करना है, ठीक है। तो अब मैं ऊपर यहाँ से जो इनपुट पिन है, इनपुट पिन पे इसे कनेक्ट कर देता हूँ और इनपुट पिन कैपेसिटर से कनेक्ट कर दिया है और यहाँ से भी आप इसे कनेक्ट कर दीजिए, ठीक है। तो मैंने कनेक्ट कर दिया है इसे। इतना हमारा circuit तैयार हो चुका है। अब चलिए देखते हैं अभी टाइम, हाँ अभी बहुत टाइम है, वीडियो ज़्यादा लंबी ना हो इसीलिए मैं थोड़ा सा टाइम भी देख रहा हूँ। अब हमारा आउटपुट है यहाँ पर। अब आपको सबसे पहले क्या करना है, इसे थोड़ा सा मूव करके यहाँ पर कैपेसिटर को लाना है। तो इसे मैं साइड रख देता हूँ। ये हमारा आउटपुट सेक्शन है अब, ठीक है। और देखो कैपेसिटर आप कितना लगा रहे हो, हो सकता है यहाँ पर आप दो कैपेसिटर भी यूज़ कर सकते हो, डिपेंड करता है कि आप कितना प्योर करना चाहते हो अपना, ठीक है। अपनी जो आपका सिग्नल है उसको आप कितना प्योर करना चाहते हो। तो मैं एक यूज़ कर रहा हूँ यहाँ पर, आप दो भी कर सकते हो, ठीक है। तो मैं यहाँ पर इसे कनेक्ट कर देता हूँ। अब मैं क्या करता हूँ, यहाँ पर हमारी जो पिन्स है नीचे से मैं इसे कनेक्ट कर देता हूँ पिन हेडर पर, और ऊपर से भी इसे कनेक्ट कर देता हूँ, ठीक है। जो ये आउटपुट सेक्शन है यहाँ पर आप डायरेक्ट एलईडी भी लगा सकते हो, बट मैं क्या करूँगा, मैं आपको एक और तरीका बताऊँगा इसमें, जो कि आप अभी मे बी आप लोग समझ जाए इसीलिए मैं इसे बता रहा हूँ, ठीक है। तो मैं एलईडी उठा लेता हूँ यहाँ से, पहले मैं वीसीसी उठा लेता हूँ। वीसीसी आपको सेलेक्ट सर्च करना है, आपको ईजिली मिल जाएगा वीसीसी, ठीक है। तो वीसीसी मैं यहाँ पर रख लेता हूँ और एक वीसीसी मैं ऊपर देता हूँ और ग्राउंड ले लेता हूँ मैं। तो आपको इसे ग्राउंड सेलेक्ट कर लेना है।
अब मैंने ग्राउंड और उधर की साइड में इसका वीसीसी देता हूँ, तो मैं इधर से इसे मूव करके उधर लेके जाऊँगा। आप चाहे तो इधर भी कर सकते थे, बट मैं इसे थोड़ा सा आप लोगों को थोड़ा सा इजी समझ में आए इसीलिए मैं उधर वीसीसी और इधर ग्राउंड लेके मान मान कर चलता हूँ और बीच में एलईडी जोड़ देता हूँ। तो एलईडी हो सकता है कि आपको ना मिले सर्च में। सबसे पहले जो कि मैं आप, आपको बताया कि आपको बाहर आ जाना है मेन स्क्रीन पर, ठीक है। तो उसके लिए आपको इंटर प्रेस करना है, जो भी आप सर्च कर रखे हो आपने उसे आपने डिलीट करके इंटर प्रेस करना है ताकि आप मेन स्क्रीन पर आओ। तो हो सकता है कि आपको एलईडी ना मिले adafruit की, जो मेरे केस में मुझे मिल रही है adafruit की, क्योंकि आपने लाइब्रेरी ऐड नहीं करी है। तो आप लाइब्रेरी ऐड कर लीजिए। जो तरीका मैंने बता रखा है डिस्क्रिप्शन में मैंने लिंक दे रखा है वीडियो का, उस पर जाकर आप देख सकते हो कि कैसे लाइब्रेरी को ऐड करते हैं, ठीक है। कुछ कुछ लाइब्रेरी होती हैं जो आपके पास अवेलेबल नहीं होती हैं। तो मैं इसे घुमा लेता हूँ और नेगेटिव को जोड़ देता हूँ ग्राउंड की साइड और पॉजिटिव को इधर की साइड, ठीक है। इसका ये मतलब है यहाँ पर कि जो ये एलईडी है ना, ये आउटपुट सेक्शन पर कनेक्ट है, ठीक है। इसका ये मतलब है यहाँ पर। तो ये हमारे कनेक्ट हो चुकी है और यहाँ से भी मैं इसे कनेक्ट कर देता हूँ, ठीक है। और इधर से भी मैं इसे कनेक्ट कर देता हूँ, ठीक है। तो कनेक्ट कर दिया है मैंने। तो ये हमारा हो चुका है कंप्लीट। तो अभी थोड़ा सा टाइम बचा हुआ है, तब तक हम क्या करते हैं, इसमें कुछ और फीचर्स देख लेते हैं इसके। फॉर एग्जांपल जैसे हम यहाँ पर इसका नाम दे सकते हैं या नेम पे क्लिक करके आप ऊपर सर्च बार पे भी नेम लिख सकते थे। मैं इसका नाम देता हूँ ए सी इनपुट, ठीक है। ए सी इनपुट मैंने इसका नाम दे दिया है, ओके प्रेस कर दिया है। अब आपको इसे मूव करना है तो इसमें प्लस है ना बगल में, बीच में इनपुट के पीछे, उस पर क्लिक करके अभी आप उस पर क्लिक करके आप ऊपर सर्च बार में मूव लिख सकते हो और प्लस पे क्लिक कर दीजिए। इनपुट के पास जो प्लस है वहाँ पे क्लिक कर्सर को लेकर आइए, वहाँ पे क्लिक करिए, उसके बाद मूव करिए, तो आप मूव कर सकते हो सर, ठीक है। तो इस बात का ध्यान रखना है कि हर कंपोनेंट्स के बीच में आपको एक प्लस का सिंबल मिलेगा ही मिलेगा। हो सकता है डायोड के इस तरह से हो कि आपको दिखाई ना दे रहा हो, बट आपने इस बात का ध्यान रखना है, इसमें मेन यही है कि अगर आपको कंपोनेंट्स मूव नहीं हो रहा है, डिलीट नहीं हो रहा है, तो आपने प्लस को देखना है, मेन है इसमें प्लस, ठीक है। तो जैसे कि यहाँ पर अब मुझे इसे मूव करना है तो आपने देखा है मैं मूव पे क्लिक करा और जो प्लस है ना वहाँ पर जाके मैंने कर्सर को लेकर गया मैं और वहाँ से हुआ है। आप चाहे तो सामने देखो, जो सामने डी सी है ना, डी के बगल नीचे जो प्लस है वहाँ पर क्लिक करके ही ये मूव हुआ है। हो सकता है कि आप उसके आसपास हो तब भी हो जाएगा, लेकिन बहुत केस में बहुत बार नहीं होता है। तो आपने प्लस के जितना आप पास रहोगे फिर आप कर्सर को लेकर जाओगे उतना ये एक्यूरेट काम करता है, ठीक है। तो इस तरह से ये हमारा सर्किट तैयार हो चुका है। तो आई होप आपको वीडियो पसंद आए। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर देना, शेयर कर देना, थैंक यू. और टी सी चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना। और आपको पीसीबी से रिलेटेड और वीडियो चाहिए तो कमेंट्स करो, मैं इस पर और वीडियो लेकर आता रहूँगा। Thank you.